अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फरहान और आप देख रहे हैं SelfstudywithFarhan. So class 12th यानी nd year की मैथमेटिक्स है, F.Sc प्री इंजीनियरिंग हो या फिर वो आईसीएस हो, सो इनके लिए जो मैथमेटिक्स है उसका Chapter 2 और उसकी Exercise 2.1 यानी हम डेरिवेटिव का चैप्टर कर रहे हैं। डेरिवेटिव कैसे लिया जाता है, तो इस चैप्टर में हम बहुत सी टेक्निक्स पढ़ेंगे डेरिवेटिव के रिलेटेड। बट Exercise 2.1 में जो Question 1 गिवन है उसमें वो कहता है कि find by definition the derivative with respect to x of the following functions defined below. First question यहाँ पे पार्ट गिवन है two x square plus one. So ये जो टू एक्स स्क्वायर है प्लस वन, इसमें ये लाहौर बोर्ड 2011 और 18 में पेपर जो था उसमें क्वेश्चन आ चुका है। सो इसलिए ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे हम सॉल्व करते हैं। सो जो बाय डेफिनेशन का प्रोसीजर है, बाय डेफिनेशन ये हमने क्वेश्चन करना है बाय डेफिनेशन। सो डेफिनेशन के हिसाब से जो डेरिवेटिव फाइंड करते हैं कैसे करते हैं, लेट्स सी। सो सबसे पहले हमने हर क्वेश्चन में जो काम करना है वो हमने लेट कर लेना है। सो लेट, लेट हमने किया कि ये जो गिवन है ये हमारा y के इक्वल है। सो गिवन जो है two x square plus one, हमने इसको y के इक्वल पुट कर लिया। जो नेक्स्ट स्टेप होगा सेकंड स्टेप, उसमें हमने क्या करना है, हमने इंक्रीमेंट डालना है y में प्लस डेल्टा y का, और इसी तरह जो x है यहाँ पे भी हमने ये जो x था x स्क्वायर था तो हम x प्लस डेल्टा x का इसमें इंक्रीमेंट ला देते हैं। सो एज इट इज़, जैसे ऊपर स्क्वायर था हमने जस्ट x में इंक्रीमेंट लाना है, स्क्वायर एज इट इज़ ही रहेगा। So plus one as it is. Next जो काम होगा इसके बाद हमने क्या करना है, हमने डेल्टा y जो है उसको यहीं रहने देना है और जो y है उसको दूसरी साइड पर शिफ्ट कर लेना है। Two into x plus delta x का स्क्वायर प्लस वन और जो y है हमने उस, उसको भी यहाँ शिफ्ट कर लिया। सो, इसके बाद जो प्रोसीजर होगा वो क्या होगा, let's see. Delta y equals to two into x plus delta x का स्क्वायर प्लस वन माइनस, अब देखें y को हमने किसके लेट किया था, यहाँ पे देखें, यहाँ देखें सो y को हमने इसके इक्वल रखा था तो वही वैल्यू हम इसकी यहाँ पे पुट कर देते हैं। सो टू एक्स स्क्वेयर, अब प्लस वन था, ये बाहर माइनस है तो हम यहाँ पे माइनस वन लगा देंगे। सो नेक्स्ट अब इसके बाद हमने क्या करना है, सो नेक्स्ट देखें कि डेल्टा वाई जो है वो एज इट इज़ ही रहेगा और यहाँ पे देखें कि हम x प्लस डेल्टा x का स्क्वायर है तो इसे हम स्क्वायर को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले x का स्क्वायर प्लस डेल्टा x का स्क्वायर प्लस टू एक्स और डेल्टा x। आप सभी को पता है ये a प्लस बी का होल स्क्वायर बन रहा तो आपने a प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला लगाया है। So plus one minus two x square और minus one. So delta y equals to, so अब यहाँ पे देखें टू अंदर मल्टीप्लाई हो रहा है तो हम टू को मल्टीप्लाई कर देते हैं with whole terms, two x square plus two delta x square plus ये फोर एक्स और डेल्टा एक्स बनेगा। सो इसी के तरह जो ये प्लस वन है और ये माइनस वन कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पे माइनस टू एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे देखें ये टू एक्स स्क्वायर प्लस का और ये माइनस का है तो ये भी कैंसिल हो जाएंगे, तो डेल्टा वाई हमारा किसके इक्वल आ जाएगा, delta y is equal to two delta x square और प्लस फोर एक्स और डेल्टा एक्स। जो नेक्स्ट स्टेप है उसमें देखें यहाँ पे ही हम कर लेते हैं। लेट्स सी कि यहाँ पे डेल्टा एक्स यहाँ भी है और डेल्टा एक्स यहाँ भी है, तो हम ऐसे करते हैं कि डेल्टा एक्स को कॉमन ले लेते हैं। So let's see delta x common आ जाएगा। सो अंदर हमारे पास टू डेल्टा एक्स और प्लस फोर एक्स ये रिमेनिंग हो जाएगा। सो, अब देखें जो हमारा डेल्टा वाई है वो किसके इक्वल है, delta x into two delta x plus four x. हम क्या करेंगे, हम इसे डेल्टा एक्स से ही डिवाइड कर देंगे ताकि ये हमारा डेल्टा एक्स जो है वो एलिमिनेट हो जाए। यहीं हम डिवाइड कर देते हैं डेल्टा एक्स और यहाँ पे भी देखें डेल्टा एक्स। सो यहाँ तो ये डेल्टा एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा और यहाँ पे ये हमारा delta y equals to sorry delta y over delta x equals to two delta x plus four x.
सो, इसको हम सिंपल भी कर सकते हैं, हम यहाँ से टू कॉमन ले सकते थे पहले भी, बट यहीं ले लेते हैं del x plus two x. So अब देखें जब हमने लिमिट अप्लाई करनी है, applying limit as delta x approaches to zero, इस पे हमने लिमिट अप्लाई कर देनी है जब डेल्टा एक्स ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है। So let's see limit, limit x approaches to, sorry delta x approaches to zero, del y over del x equals to limit x, uh, sorry delta x approaches to 0, 2 into delta x plus 2x. So अब बाय डेफिनेशन ऑफ लिमिट अगर देखें तो ये चीज़ जो हमारी है वो dy over dx बनती है। ये आपने पढ़ा था लिमिट की definition, dy by dx बना। तो जो हमारे पास ये है हम इस पे लिमिट अप्लाई कर देते हैं। ऑन फर्स्ट चैप्टर जो था लिमिट में आपने ये चीज़ें पढ़ी होंगी, तो लिमिट कैसे अप्लाई करते हैं। सो टू इंटू डेल्टा एक्स हमारा ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है तो, और यहाँ पे टू एक्स है एज इट इज़। सो अब यहाँ पे देखें two into two four x. So जो डेरिवेटिव था, बेसिकली डेरिवेटिव हमने किसका लिया था, जो फर्स्ट हमने क्वेश्चन लिखा था पार्ट में that two x square plus one, ये उसका डेरिवेटिव हम सिंपली भी फाइंड कर सकते हैं, बट उसने कहा था कि आपने बाय डेफिनेशन फाइंड करना, तो बाय डेफिनेशन भी इसका आंसर फोर एक्स ही आया है।